नमस्कार किसान भाइयों, मैं डॉक्टर रामावतार, वैज्ञानिक तिलहन अनुविभाग। मैं आपको बताऊंगा सरसों की, सरसों और राय की जो वैरायटीज़ हैं, किन किन परिस्थितियों के लिए उनको रिलीज़ किया गया है और क्या-क्या उनकी विशेषताएं हैं, तो इनके बारे में मैं रूबरू हूँ आपसे। सबसे पहले बात करते हैं परिस्थितियाँ, कौन-कौन सी परिस्थितियाँ जिनके हिसाब से वर्गीकृत की हुई हैं हमारी सरसों की किस्में। तो पहली, पहली जो परिस्थिति है वो है सिंचित अवस्था और समय पे बिजाई। तो इसके लिए जो, जो, जो हमारी किस्में हैं वो हैं सबसे पहले तो आर एच तीस। जो आर एच तीस जो किस्म है वो सबसे पुरानी किस्म है और बहुत ही लाजवाब किस्म है। आज भी जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर है जो किसान भाइयों, भाइयों के उसमें, और सारे के सारे जितने भी राज्य हैं वहाँ तक ये किस्म फैल चुकी थी। लगभग चालीस साल इसको हो चुके हैं और आज भी बहुत प्रचलित है। इस किस्म का दाना जो है वो मोटा है और जो इसकी औसत पैदावार है जो वो है बीस से बाईस क्विंटल पर हेक्टेयर के आसपास, और जो इसमें तेल की मात्रा है वो है चालीस परसेंट। और जो बहुत ज़्यादा बिजाई के लिए भी ये बहुत टाइम नहीं लेती, ये एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस दिन में पककर तैयार हो जाती है। दूसरी किस्म की बात करते हैं। दूसरी किस्म हमारी लक्ष्मी आर एच अट्ठासी बारह भी इसको बोलते हैं। ये किस्म जो है उन्नीस सौ छियानवे में विकसित की गई थी और ये भी बहुत प्रचलित हुई थी किस्म। और ये इसकी बात करें तो इसमें फलियां मोटी हैं, इसका दाना भी मोटा है और इसकी जो औसत पैदावार है वो है बाईस से चौबीस के क्विंटल प्रति हेक्टेयर के आसपास। और तीसरी किस्म लेते हैं, तीसरी किस्म है आर एच तिरानवे जीरो चार। इस किस्म की फलियों का आकार थोड़ा छोटा है और ये जो है थोड़े से थोड़े से तापमान ज़्यादा हो जाए तो उसके भी मध्यम अवरोधी है। और, और ये इसकी औसत जो पैदावार है, इसकी जो उपज है वो है तेईस से पच्चीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर, लगभग चालीस परसेंट इसमें तेल की मात्रा है। अब आती है चौथी किस्म। चौथी जो हमारी किस्म है वो है आर एच सात सौ उनचास। ये जो है सिंचित अवस्था के लिए बहुत ही बेहतरीन किस्म है। ये दो हज़ार तेरह में हमारी जो है ये किस्म विकसित हुई थी और उसके बाद जो है बहुत ही प्रचलित हुई ये किस्म। इस किस्म की फलियां बहुत मोटी, बहुत लंबी होते हैं, दानों का आकार भी बहुत बढ़िया है। हज़ार दानों का जो इसका भार है वो साढ़े छः ग्राम के आसपास है। तेल की मात्रा साढ़े उनतालीस परसेंट और ये बहुत ही प्रचलित किस्म है और ये देखने में भी बहुत सुंदर लगती है किस्म। इसकी मोटी मोटी फलियां और जो है इसका आकार वो किसानों को बहुत ही लुभाता है। अब बात करते हैं जो आपकी जो बरानी अवस्था है, बरानी अवस्था के लिए क्या क्या किस्में हैं। तो किसान भाइयों, जैसे कि हम बात कर रहे थे, जो पहले वाली अवस्था थी वो सिंचित अवस्था और समय पे बिजाई। अब दूसरी अवस्था जो है उस पर आते हैं हम, वो है आपकी बरानी अवस्था और समय पे बिजाई। इसके लिए जो किस्में हैं हमारी वो चार पांच किस्में हैं मुख्य तौर पे। एक तो है आर एच एक सौ उन्नीस, दूसरी है आर बी पचास, तीसरी है आर एच चार सौ छः, चौथी है आर एच सात सौ पच्चीस और पाँचवीं है आर एच सात सौ इकसठ। तो ये जो आर आर बी जो पचास है, ये किस्म आप हमारे जो बावड़ सेंटर है जो हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय का, वहाँ से ये विकसित की गई है। और इस किस्म की विशेषताएं देखें तो इसमें लगभग अठारह से बीस क्विंटल के आसपास औसत पैदावार बरानी परिस्थितियों में देती है। ये दाना इसका भी मोटा है, तेल की मात्रा लगभग चालीस परसेंट। दूसरी जो हमारी किस्म है एक सौ आर एच एक सौ उन्नीस, वो हमारे यहीं से हिसार सेंटर से ही विकसित की गई है और वो भी एक बेहतरीन किस्म है। तीसरी किस्म पे आते हैं, वो है आपकी आर एच चार सौ छः। ये हमारी किस्म जो है बहुत ही बढ़िया किस्म है, इसका दाना बहुत मोटा है और इसकी औसत उपज जो है वो बाईस से चौबीस क्विंटल के आसपास प्रति हेक्टेयर के आसपास है। अब अगली जो किस्म आती है वो है हमारी आर एच सात सौ पच्चीस। ये जो ये आर एच सात सौ पच्चीस किस्म है, ये जो किस्म है हमारी, ये बहुत ही इसको ऑलराउंडर किस्म हम कह सकते हैं। और इसकी अगर विशेषताएं बताएं तो ये विकसित तो की गई है बरानी एरियाज के लिए, बरानी कंडीशन के लिए, बरानी हमारी जो जो परिस्थितियाँ उसके लिए, लेकिन ये हमारी सिंचित अवस्था में भी बहुत ही अच्छा अच्छे रिजल्ट दे रही है, अच्छे परिणाम दे रही है। और इसकी अगर इसके बारे में बातें करें तो ये इसकी फलियां देखें तो बहुत ही लंबी और खूब मोटी फलियां हैं और पौधे का आकार भी बहुत सुंदर है। और और इसकी जो जो पकाई का समय है वो भी लगभग 136 से 143 दिन के बीच में ये पक जाती है। और इसमें तेल की मात्रा लगभग 40 परसेंट है। और ये लगभग दो सालों में ही इतनी ज़्यादा प्रचलित हो गई है कि इसकी बीज की बहुत अधिक डिमांड है। लगभग सारी स्टेट जितनी भी हैं उनके किसान इसको पसंद किए हुए हैं, इसकी बीज की मांग करते हैं। और इसके अग्रिम पंक्ति परीक्षण सारे के सारे जो चार पांच स्टेट हैं उनके जो के वी केज हैं वो कर रहे हैं। तो ये एक बहुत ही बेहतर किस्म है। इसके बाद जो हमारी किस्म आई है वो है आर एच सात सौ इकसठ। उसकी भी औसत पैदावार इससे एक क्विंटल ज़्यादा है बरानी परिस्थिति में और उसमें तेल की मात्रा जो है वो इससे आधा परसेंट लगभग ज़्यादा है इससे आर सात सौ पच्चीस से। आगे एक परिस्थिति और बचती है हमारी कि लेट सोन पछेती बिजाई के लिए। तो पछेती बिजाई के लिए हमारे पास दो किस्में हैं जो उपयुक्त हैं। पहली तो है आर एच तीस और दूसरी है आर एच अठानवे जीरो एक। ये दोनों अगर पछेती बिजाई में अगर इनको प्रयोग करें तो बहुत अच्छे परिणाम दे रही हैं और लगभग 18-20 क्विंटल के आसपास पछेती बिजाई में अगर 15 नवंबर के आसपास भी बिजाई की जाए तो ये उपज दे देती है। तो ये था हमारा सरसों की किस्मों के बारे में। इससे ज़्यादा एक किस्म और है हमारी पीली सरसों की। पीली सरसों जो है उसकी किस्म है वाई एस एच चार सौ एक। ये एक बहुत ही बेहतरीन किस्म है। इसकी, ये इसका दाना जो है वो पीले कलर का है तो इसलिए पीली सरसों बोलते हैं। और और इसकी फलियाँ बहुत मोटी होती हैं, तेल की मात्रा भी जो है चौवालीस पैंतालीस परसेंट के आसपास है और ये बहुत ही अगेती किस्म है, एक सौ पंद्रह बीस दिन में ही पककर तैयार हो जाती है। तो ये था हमारी जो सरसों और जो राया की किस्में हैं उनके बारे में। धन्यवाद।